राम राम हरिओम। आज हम बताएँगे आप लोगों को मकोय के बारे में। यह मकोय पूरे भारतवर्ष में कूड़े करकट में आसानी के साथ उपलब्ध हो जाता है और यह जनवरी फरवरी तक आसानी के साथ उपलब्ध होता है। यह काला वाला मकोई है, अब एक नारंगी लाल कलर का मिलता है। तो इसका आयुर्वेद में ज़्यादा प्रयोग होता है या किडनी यकृत रोग के लिए भी अच्छा रामबाण काम करता है। जिसका यकृत गड़बड़ी हो गया हो, यकृत वृद्धि हो रहा हो, तो इस मकोई का पंचांग का रस निकाल करके हर रोज पिलाने से यकृत संबंधित जो रोग है उसमें भी लाभ होता है। तो एक मिट्टी के बर्तन में इसके रस को निकाल कर उसमें गर्म करके और गुलाबी रंग हो जाए तो रात को उबाल कर इसको सुबह ठंडा होने पर प्रयोग करना चाहिए। इससे और अच्छा लाभ मिलता है। जैसे पीला वृद्धि हो गई हो तो इसका मकोई का क्वाथ सेंधा नमक डाल करके उसमें जीरा डालकर पीने से भी पीला वृद्धि और जो और बीमारी है तो उसमें भी ठीक होता है। और जैसे किसी को पीलिया बीमारी हो गया हो तो पीलिया बीमारी के लिए हम क्या करते हैं, इस मकोई के क्वाथ में को बना करके उसको खाली ऐसे पीने से कैसा भी आपका पीलिया बीमारी हो उसको यह ठीक करती है। या सूखा मसान रोग के लिए भी यह काम करता है। और जैसे कि शरीर में लाल लाल चटके निकल जाना, तो क्या इसके रस निकाल लीजिए और रस निकाल करके उस चटके के जगह पर लगाने से उस चटका भी ठीक हो जाता है। और जैसे रसायन कार्य करना है आपको, तो इसके लिए सबसे पहले मकोई का पंचांग लेना है और पंचांग लेकर उसको क्वाथ बनाइए। उसमें क्वाथ में गुड़, पीपली और मरीच के साथ इसको मिला करके खाने से, या तो मकोई का सीधा रस निकाल कर उसमें गाय का घी मिला करके सेवन करने से बाल, मेधा, स्मृति आदि जो होती है रस रसायन की प्राप्ति होती है। यह पूर्ण रूप से प्रमाणित है। और हमारे भाई बहनों को कभी-कभी अनिद्रा रोग हो जाता है, तो इसके लिए काकमाची का जड़ का क्वाथ बना करके उसमें गुड़ मिला करके पीने से अच्छी तरह से भरपूर नींद आती है। तो इसका प्रयोग करके आप लाभ ले भी सकते हो। और इसका एक प्रयोग हम और बताते हैं मकोई का। इसकी पत्ती का सब्जी बनाकर खाने से शरीर में जलोदर जैसे रोग हो गए हो, सूजन हो गया हो, उसमें भी यह अत्यंत लाभकारी है। इसमें जो फूल आते हैं वह जो मिर्च होते हैं हम खाना सब्जी में डालते हैं, वैसे मिर्च के समान इसमें सफ़ेद सफ़ेद मस्त फूल आता है। और जैसे किसी को चूहा ने काट लिया हो तो कागदनी मकोई का रस दोनों को मिला करके पकाइए और उसमें घृत मिला करके अगर आप इसको दस स्थान पर लेपन करने से और खाने से विष का प्रभाव भी समाप्त होता है। तो इसका प्रयोग भी करके आप लाभ ले सकते हो। और मकोई के नवीन कोमल पत्ते का साग का सेवन करके और तेल में इसको तल कर खाने से भी शरीर में पुष्टि का पुष्टिकारक है यह औषधि, तो इसका प्रयोग करके भी लाभ ले सकते हो। दाद हो गया है तो इसके हरे फल को पीस करके दाद में लगाने से भी दांत, खाज, खुजली आदि में भी यह रामबाण काम करता है। और कंठ रोग हो गया हो या कोठ रोग हो गया हो तो इस जगह पर इसके रस को सौंठ के साथ पीस कर लेपन करने से अथवा लाल बक वृक्ष के में सौंठ को मिलाकर लेपन करने से भी आराम पहुंचाता है। और किसी भी प्रकार का घाव हो गया है तो काकमाची के पंचांग का कल का लेपन करने से घाव को भी यह रोपण कर देता है। तो ऐसे इसका प्रयोग करना चाहिए। और इसकी एक प्रयोग है, जैसे किसी भाई बहन को हम बुखार हो जाता है, बुखार से हम पीड़ित रहते हैं ठंडों के दिनों में, गर्मी के दिनों में, तो यह इसकी प्रकृति जो होती है ठंडी होती है। तो सबसे पहले आप आ, इनके फल का आ, रस निकाल लीजिए, या तो सीधा फल को या पंचांग चूर्ण को या फांड बना करके इसका स्वेदन करने से ज्वर में शीघ्रातिशीघ्र लाभ होता है। चाहे तो आप सीधा उठाकर भी खा सकते हो। तो मकई को खाकर श्वास, दमा, अस्थमा में भी इसका सेवन कर सकते हैं। तो कफ आदि रोगों को, श्वास रोगों को भी मिटाती है। तो आप सभी को।